नमस्का दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल रियांस चोयल में कलर्स टीवी के शो डांस दिवाने 3 के पिछले एपिसोड में हमने देखा कि टोप 8 कंटेस्टेंट के नाम रिवील कर दिये गए है वहीं उद्य और जमना जी का हुआ एनिमेशन अब यह टोप 8 कंटेस्टेंट अगले हपते परफोर्मेंस करेंगे और उनको चैलेंज करने आएंगे चार वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट बता दे कि दांस दिवाने 3 में आए चार वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट में से दो नाम हैं जो फिर से लोटे हैं वो हैं पापाई एंड अंतरा और शोमास जी हाँ दोस्तों एक गलती से ब्रेक टेकिंग डांसर पापाई और अंतरा डांस दीवाने तीन से एलिमनेट हो गए थे वो पूरे इंडिया को मंजूर नहीं था तो आखिरकार देश का प्यार पापाई और अंतरा के लिए फिर से लेकर आया है डांस दीवाने तीन में एक वाइड कार्ड एंट्री वाइड कार्ड एंट्री से लोटे पापाई और अंतरा ने एक बार फिर से सब को चोका दिया वहीपपाय और अंतरा के साथ कुछ दिन पहले शोग से बाहर हुए कंटेस्टैंट सो मांज वी लोट कर आए वाइट कार्ड एंटरी के साथ 2 नए कंटेस्टैंट की हुई वाइट कार्ड एंटरी जिनमें से 1 है क्रियेटिव डांस क्रूप रेमोडी सुजा के डांस प्लस 5 में कंटेस्टन रह चुके क्रेटिव डांस क्रू एक बार फिर से आप देखेंगे डांस दिवाने 3 के मंच पर वही डांस दिवाने 3 के मंच पर चोथे कंटेस्टन ने वाइट कार्ड एंट्री ली है वो है सद्दाम सेख पता दे कि सद्दाम सेख इससे पहले डांस इंडिया डांस सीजन 5 में कंटेस्टन रह चुके हैं और उनके डांस से जजेज और चंता भी मुश्किलों और बढ़ने वाली है अब डांस दिवाने 3 के ये चार वाइट कार्ड कंटेस्टन पपाई और अंत्रा सुमान सद्दाम और क्रियेटिव डांस क्रू चेलेंज करेंगे शो के टोप 8 कंटेस्टन को और जिनका डांस होगा सबसे बहतर वो टिका रहेगा इस शो में तो क्या कहना है आप सभी का डांस दिवाने 3 में होने वाले वाइड कार्ड एंट्रिक को लेकर अपनी कमेंट करके जरूर बता दें देखते रहें डांस दिवाने 3 हर शनिवार और रात 9 बजे कलश टीवी पर दन्यवाद फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसे ही डांस दिवाने 3 से जुड़ी खबरे सबसे पहले जानने के लिए सबस्क्राइब करें हमारा चैनल रेयांस चोयल